कई बार हमारे घर में सब्जी नहीं होता है या फिर कई बार आप केचेन में जाएए तो समझ में नहीं आता है कि आज सब्जी हम क्या बनाए तो चलिए आज हम लोग कुछ नया करते हैं लेकिन फ्रेंड्स मेरी ऐसी और भी रेस्पी देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्स इसी से हम आज की रेसिपी तयार करेंगे तो सबसे पहले हमें इस साइज का बहुत बड़ा नहीं लेना है मीडियम साइज का आपको प्याज लेना है और इसे इस तरह इसका छिलका हमें उतार लेना है और यह पीछे का जुलिसा है इसे इस तरह हमें काट लेना है और यह ज निकाल लेना है और यह हैं पर हमें इसको इस तरह फाडा लगा देना दहीं एस तरह मैं यानि कि खोलना नहीं है बस हलका हलका यहां हमें फाडा लगा देना है इसमें तो इसी तरह मैंने अपने सभी प्याज को काट करके रखा है और अब मैंने एक पैंचर है है और इसमें मैं ले लेते हूं दो चमच मौमफली इसे हलका सा हमें रोस्ट कर लेती हूँ, यानि कि सुखा है हमें इसको भूनना है जैसे ही हलका सा ये भून जाए तो मैंने इस मिलिया है दो चमच तील और दोनों को अब मैं साथ एक से देख मिनट के लिए भून लेती हूँ तो देखिए ये भून गया है, बहुत जादा नहीं भूनना है हमें, बस हलका हलका इसे थोरा सा रोस्ट कर देना है कि सोंधी सोंधी सीच में खुश्बू बसाने लगे और आब मैंने लिया है इस तरह का बेशन का सेव, ये मोटा वाला सेव है तो आपके पास अगरबारिक वाला है, तो आप वो ले लीजिए और एक बार मैं इन सारी चीजों को पीस लेती हूँ और इसमें मैं डाल लेती हूँ फोर चमच लाल मिर्ज का पाउडर और हाथ चमच आमचूर का पाउडर थोरा सा नमक और ईसे एक चमच इसमें टमाडर प्योर डाल लेते हूँ और एक चमच मैं इसमें ओईल डाल लेते हूँ सर्फो तिल मैंने डाला है इसमें और इन सारी चीजों को एक बार मैं इसतरा मिक्स कर लेती हूँ अब इन हे मैं अपने प्याज में थुरह सा इस तरह हलगा हलगा इने खोल लीजे और इसी इस तरह इनके अंदर फिल के लीजे तो इस तरह प्याज में हम अपने हलका हलका उंगलियों की हेल्प से खोल करके और इसके अंधर अपने इस बनाये हुए मिश्रन को जितना भी आ जाता है उतना आप इस तरह अपने सभी प्याज को पहले भड़ लेजिए अपने सभी प्याज को फील कर लेते हैं पहले और अब मैं अपने पैन में तीन से चार चमच तील डाल लेती हुँ गैस मैंने अपना जला लिया है थोरा सा ओयल को गरम हो जाने देती हुँ हलका सा जब ओयल आपका गरम हो जाया तो इसमें मैं डाल लेती हुँ हाफ चमच राई का दाना इसे तरक जाने देती हुँ एक दाना तरकने लगा है तो अब मैं इसमें अपने प्याज को डाल लेती हुँ चारो तरफ से इस तरह खेला करके अपने प्याज को डाल लेती हैं और डाल करके इसे ढख देती हैं जब तक हमारा प्याज पक रहा है तब तक हम एक और तयारी कर लेते हैं मैंने लिया है तीन चमच दही और दही में ले लेती हूं पावडर एक चमच लाल बिर्च पावडर मैंने कश्मीर लाल मिर्च लिया है क्योंकि मेरे हां बहुत जादा तीखा कोई खाता नहीं है और क्योंकि हमने थोरा सा फिलिंग में भी लिया था और हाप चमच, हल्दी पाउडर, थोरा सा मैं इसमें नमक ले लूँगी, नमक आप अपने हिसाब से डालिएगा, क्योंकि हमने प्याज में भी नमक डाला है, और दो चमच मैंने लिया है इसमें, घुना हुआ, चना जो होता है, जो हम लोग खाते हैं, उसका मैंने पीस करके पाउडर बना लिया था, तो उसे मैंने दो चमच लिया है इसमें, क्योंकि उसे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप ये डालेंगे, आपके पास वो नहीं है, तो आप दो चमच बेसन भून करके, वो भी इस खुल भी गया है, थोड़ा हलका हलका, तो अब हम लोग प्यार को इसमें इससे डाल लेते हूं, हलका सा जो इसमें मसाले लगे हुए थे, उसे डाल लेते हूं, इसी साइड हलका हलका मैं अपने मसाले को भून लेती हूं, एक साइड हमारा प्याज है, और एक साइड हमारा दोनों काम हो रहा है, एक साइड हमारा प्याज भी और अच्छी तरह थोड़ा पक रहा है, दूसरे साइड मैं अपने मसाले को हलका हलका चला करके भून लेती ह एक बार मैं फिर से इसे ढख देते हूं तो चलिए देख लेते हैं एक बार खोल करके तो ये देखिए हमारा मसाला भी बिल्कुल अच्छी तरह इस तरह भून गया है इस तम अच्छी सी खुश्बुग आ रही है इसकी मसाला भूनने की और दही की तो अब हम क्या करेंगे कि जो हमारे पास ये बचा हुगा था जो हमने इसमें फिल किया था अपने प्याज में ये वाला मसाला जो बचा हुआ है इसे भी हमें वेस्ट नहीं करना है तो इसे मैं इसके ओपर डाल लेती हूं और डाल करके अच्छी तरह हम लोग चारो तरह कवर कर लेते हैं और अहर थोरा समैं इसमें पानी डाल दोंगे दो शीचों अधा पानी अहीं डालना है है अंको अब इसके ऊपर मैं ढ़र लेती हूँ थोरा से गरम मसाला और यह निके से 1,4 शामच गरम मसाला और और वन फोर्ट चमच किचन किंग मसाला और इस तरह अब हम इन्हें फिर से एक बार इसी तरह धग देते हैं बिलकुल हम चलाएंगे नहीं हिलाएंगे नहीं इसे और मैं एक सु देढ़ मिनट के लिए और इसे धग देती हूँ तो बस यह देखिए हमारी सब्जी का रंगत तो बस त्यार है चलिए चलते हैं सर्विंग की तरफ वैसे तो किसी भी सजावट की इसको जरूरत नहीं है लेकिन चलिए थोरा सा डाल लेते हैं हम लोग धनिया पत्ता उपर से तो आप बताईए प्याज घर में पढ़ा हो तो कि यह सब्जी बना ली न तो आप हर बार यह सब्जी बनाना चाहेंगे तो अब प्याज घर में पड़ा हो तो क्या चिनता है तो बना डालिए ये वाली सबजी और कॉमेंट बक्स में मुझे लिख कर बताईए कि आपको प्याज की ये वाली सबजी कैसी लगी तो फ्रेंट्स रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया किजिए मिलेंगे ऐसे ही अगली रेस्पी में तब तक के लिए धन्यवाद तो मैंने तो इसी में सर्व कर दिया है अब आप इसे जैसे मर्जी है वैसे सर्व कीजिए और मज़े कीजिए प्याज की सब्सक्राइब